मैं हुसे ये नुरान और इंडिन मीडिया बुक में आपका स्वागत है करनाटगा गाउन्मेंट ने एकनॉमिकली बैक्वर्ड ब्रहमेंट के लिए स्कीम्स लॉंच की है अरुंदती और माईत्री करनाटगा स्टेट ब्रहमेंट डवलप्मेंट बोर्ड ने ये अनौन्स किया है कि ये जो दो स्कीम्स लॉंच की गई ये ब्रहमेंट ब्राइट्स के लिए है इन स्कीम्स के बेनेफिट्स कुछ इस तरह है अरुंदती स्कीम में दुलहन और दुलहन के परिवार वालों को शादी के लिए 25,000 रुपे दे जाएंगे और माईत्री स्कीम में बोर्ड ने दुलहन को 3,000,000 रुपीज देने का कहा है अगर वो किसी प्रीश से शादी करते हैं यानि किसी अच्चा करा या पुरोहिट से शादी करते हैं तो कहा जाता है कि इन दो स्कीम्स के बहुत सारी फैमिलीज को बेनेफिट्स मिलेंगे अरुंदती स्कीम से 550 फैमिलीज को और माईत्री स्कीम से 25 फैमिलीज को हेचेच संची दनन्दा, डारेक्टर ओफ बोर्ट ने कहा है कि हमने इस स्कीम को अवेल करने के लिए थोड़े से रिस्ट्रिक्शन्स लगाए हैं और वो रिस्ट्रिक्शन्स क्या हैं? फैमिलीज को अपने एकनोमिकली बैकवर्ड होनी का सर्टिकेट देना पड़ेगा और उनको ब्राह्मिन कम्यूनिटी से ही बिलॉंग करना पड़ेगा उनको ब्राह्मिन कम्यूनिटी में ही शादी करनी पड़ेगी bride and groom की ये पहली शादी होनी चाहिए और इनकी शादी को union में registered भी होना चाहिए शादी को at least 5 साल पूरे हो जाने चाहिए और इसको oppose करते हुए Y.B. Shreevatsa National Campaign Head of Youth Wing Congress ने कहा है कि सिर्फ एक तरह की शादियों को benefit देना ये बहुत ही backwards हो छे Board ने ऐसा कदम कभी Brahmin Entrepreneurs को यानि Business Women को लोन देने के लिए नहीं किया ना कभी Brahmin लड़कियों को Education के लिए Fund दे ऐसा सवाल Board के सामने रखा और कई सारे लोग Political Angle देते हुए इसको ऐसा भी कह रहे हैं कि ये schemes लड़कियों को Community से बाहर शादी करने के लिए रोकने के लिए बनाई गई है अगली खबर जहां Bird Flu का Impact Prizes में देखने को मिल रहा है जहां कहीं सारी States में Paltry Prizes गिर चुके हैं बर्ट के अन्यूजल डेथ की रिपोर्ट कहीं सारे राज्यों से मिली हैं हमने आपके सामने पेश की थी केरला, राजस्तान, मद्यप्रदेश और हिमाचल प्रदेश में ऐसे अन्यूजल डेथ्स देखने को मिले Central ने warning दे दी है कि bird flu या avian influenza का breakout हो चुका है और मरे हुए birds के samples में H5N1 virus को पाया गया WHO का कहना है कि H5N1 बहुत ही infectious है birds के लिए और उनके अंदर कई सारे respiratory problems आये हैं सवाल उठता है कि क्या हम poultry चीज़ें खा सकती हैं जैसे chicken, egg या किसी भी तरह के wild birds WHO का कहना है कि किसी भी तरह के poultry products को खा सकते हैं अगर वो पूरी तरह से hygienic way में properly cook किया गया हो तो किसी भी तरह का virus मर जाता है 70 degree Celsius के temperature में तो it is safe if it is prepared in that temperature और जब हम बात कहते हैं humans में इसके infections को spread होने के लिए तो इसका infection humans में spread होना is a question अगली खबर नम्म मेट्रो से मिल रही है अब डेट मेट्रो में ट्राविल करने वाले लोगों के लिए एक खुश खबरी जहां इतने लंबे अर्से के बाद इतने सारे deadlines को miss करने के बाद finally BMRCL बैंगलॉर मेट्रो रेल कॉर्परेशन ने डेट फिक्स कर दी है कनकपुरा रोड मेट्रो एक्स्टेंशन को स्टार्ट करने के लिए जो एलचन हली से अंजनपुरा तक जाएगी 14 जैनवरी को इसका इनाउगरेशन होगा और 15 जैनवरी से लोग ट्रावल कर पाएंगे BMRCL के चीफ पी आरो ने कहा है कि हरदीब सिंग पूरी Ministry of State Housing and Urban Affairs वर्चुली इनाउगरेट करेंगे मेट्रो लाइन को दिल्ली से और चीफ मिनिस्टर B.S.A. डूरपप इस इवेंट में शामल होते हुए इनाउगरेट करेंगे और फ्लाग ओफ करेंगे ट्रेन को आखर में एक बहुत ही इंपोर्टन अपडेट बेसकॉम की तरफ से जहां Bangalore Electricity Supply Company Limited ने कहा है कि रेगुलर मेंटेनिंस की कामों के वजह से Electricity, जैदेवा और सारक की सबडिविजिन में थोड़ी सी प्रॉब्रम रहेगी और एरियास जो साउथ बैंगलोर को बिलॉंग करती हैं उन पे भी थोड़ी सी एलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम्स देखी जाएगे जैसे नस्पी पालिया इंडस्ट्रियल एरिया बीटेम स्फेस्टू माइको लेयाउट सेवंथ में और एसाइ कॉलिनी मदीना नगर और जेपी नगर फेस्ट्री फॉर फाइव इन सारे जगाहों में एलेक्रिसिटी का प्रॉजेक्ट बनाये हैं जिसमें 2393 किलोमीटर्स के 11 किलो वोल्ट्स हाई टेंशन लाइन भी बनाये जाएंगे 6 डिफरेंट एरियाज में जो 1400 क्रोस का प्रॉजेक्ट है इस प्रॉजेक्ट के अकॉर्डिंग वो 6 एरियाज इंडरा नगर, जैनगर, शिवाचिनगर, वज्जापूर डिविजिन ये सारे एरियाज आएंगे और आने वाले दिनों में शायद इन सारे एरियाज में पावर सप्लाई की प्रॉब्लम देखी जाएगे तो लेटेस्ट अपडेट के लिए आप बने रहे हैं इंडिन मीडिया बुक के साथ एंड थाइंक यू फॉ